Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta.
Kapil Sharma ने अपने नए शो से टीवी पर एक बार फिर वापसी की है। इस बार कपिल के शो में krishna abhishek और भारती भी नजर आ रहे हैं। हाल ही में टीआरपी रेटिंग आई तो उसमें कपिल ने बाजी मार ली। कपिल का शो टीआरपी लिस्ट में दूसरे नंबर पर रहा। वहीं खबर है कि कपिल का शुरू हुआ तो अब sunilgrover का शो कानपुर वाले खुरानाज बंद होने जा रहा है। वहीं सुनील के शो को सोशल मीडिया यूजर जमकर ट्रोल भी कर रहे हैं। शो बंद होने की जानकारी खुद sunilgrover ने दी है। साथ ही सुनील ने kapil sharma show से तुलना और सोशल मीडिया पर ट्रोल होने को लेकर कई खुलासे किए हैं। एक इंटरव्यू में sunilgrover ने बताया, मैंने ये शो सिर्फ 16 एपिसोड के लिए शूट किया था। अब ये शो मेरी वजह से बंद हो रहा है। ये शो 8 वीक के लिए साइन किया था। इसकी वजह salmankhan की फिल्म भारत की शूटिंग है। मैं इस बात की पहले भी जानकारी दे चुका हूं कि कुछ एपिसोड के लिए ये शो बनाया गया था। भारत की शूटिंग के चलते मेरे पास ज्यादा समय नहीं था। शो के ट्रोल पर होने पर सुनील ने कहा कि जितने लोगों ने मुझे ट्रोल किया वो सब 90% फेक आईडी से किया गया है। लगभग 70 से 80% आईडी बिना प्रोफाइल तस्वीर और नाम के साथ थी। मुझे फेक लोगों से क्या समस्या होगी? फेक लोगों की दुनिया मेरे लिए मायने नहीं रखती। कुछ ने शो को पसंद किया तो कुछ ने नहीं किया। जो भी इसकी तुलना kapil sharma show से कर रहे हैं वो कर सकते हैं। मुझे जो आता है मैं वो कर रहा हूँ। sunilgrover ने शो पर दोबारा आने को लेकर बात की। उन्होंने कहा, टीवी पर दोबारा आने के बारे में सुनील का कहना है कि मैं आज जो कुछ भी हूँ वो टीवी की वजह से हूँ। मुझे जब भी जिस तरह टीवी पर आने का मौका मिलेगा मैं जरूर आऊंगा। बता दें कि सुनील salmankhan की फिल्म भारत में काम कर रहे हैं। salmankhan ही kapil sharma के शो को प्रोड्यूस कर रहे हैं। ऐसा हो सकता है कि वो sunilgrover से kapil sharma show में वापसी करने के लिए कहें। जब सलमान सुनील से ये बात बोलेंगे तो वो मना नहीं कर पाएंगे। अब देखना यह है कि सुनील कपिल के शो में कब तक वापसी करते हैं। दोस्तों, इस बारे में कुछ कहना है तो आप हमें नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर Share करें। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। जैसे ही मेरे पास आगे कोई भी रिपोर्ट आती तो हम आप लोगों को जरूर बताएंगे।
Subscribe my channel and press the bell icon.